हेलो एब्रिवान वालकम टू मैं चैनल आप सभी को मेरा चैनल जीएजडी सार में स्वागत करता हूं आज एक देखेंगे रिक्वर्मेंट आया है एंशेल के तरफ से जो इंटर्नल कर्मेंट है दरसल यह उपन टू आल नहीं है जो भी पर्मेनट एंपलोई है एंशेल का और उसके पास कुछ क्वालिफिकेशन है और इकुसेट जरूरत सर्टिविकेट है लाइसेंस या पर्मिट है तो ये जो पूस्ट दिया गया है इस प है डिए पर्मानिल होना चेहिए में पूस्ट नहीं क्या होना चाहिए ऊप हो आपको करेंगे ह vibes उसको इस को डख भाउन कैसा हो और आपको क्या करना पड़ेगा और क्या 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 होगा प्रोसेस क्या है और सब्सक्राइब कर देखिये जो अप्लाइ कर सकते हैं इसका लास्ट टेट है आपका जो कि है 2021 का सिक्षिन अगोस्ट और आप क्या करेंगे प्रेस्क्राइब एप्लिकेशन फॉर्माट है उसमें जाके आपको फिल अप करना है वह फॉर्माट में दिखाऊंगा आपको और आपको जाके जो भी आपका एरिय है यूनिट एरिया और एस्टाब्लिश्मेंट जहां पर भी आप अभी एंप्लोईस हैं वहां पर आपको जाके देना पड़ेगा सब्मिट करना पड़ेगा तो चलिए देखते हैं वैसिकली क्या है यह जो रिकूट्मेंट है तो देखिए पहला जो है अम लोग आसिस्ट सब्सक्राइब एक दीपलोमा होता है और टीपारिमिटल केंडिट तीन साल का असको एकस्परियेंस होगा अंद स्लेक्षन विल्व प्लेस उसको असेशन फॉर्में या चार्जमेंड का पोस्ट मिलेगा या डिपलोमा नॉन डिपलोमा होंडर है और उसके पास कुछ सुपरभाईजरी सर्टिपिकेट है वहीं पर इलेक्टिकल सुपरभाईजर वह काम कर रहा होगा वहीं पर केक्ष्ट है जो माइनिंग का देखिए मैंनिक का यहाँ आप है जुन्योर ओंवर्मेंण सेकेंड शील नंबर सेकेंड जो है जुनिया ओंवर्मेंण। उसमें आपको Diploma करना है आपने क्या होगा तीन साल का Diploma प्लस एक साल का Post Diploma Practical Training आपने लिया होगा आपके पास Valid Overment Certificate, Valid Guest Testing Certificate, Valid First Aid Certificate होना चाहिए और आपका पास कोई Valid Overment Certificate है, Valid Guest Testing Certificate है और आप माइनिंग सर्दार के माइनिंग सर्दार का क्या है आपके पास माइनिंग सर्दार सीफ सर्टिपिकेट होगा अरte केस्या में से क्या जोगी टिचेमें से करूपा होगा एकस्य ग BIGτε कि उस्टी कि और हो कर्सेर चछिंबिकेट होना है आपके पास और आपको थीन साल एकसिक्रिषविस सद्दार चाहिए च्छिकेशेदी सब्सक्राइब कर देखिए सब्सक्राइब तो आप इसके लिए एलिजिबल है और यह आप डाल सकते हैं नेक्स्ट है आपका H.E.M.M.Operator देखिए अपका क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए तो इसके लिए अपरेटर पहला आता है इसके लिए मेड क्लास आपको पढ़ना है इसके है तो इसके लिए ट्रास्पोर्ट आपके लाइसेंस होगा लाइसेंस होगा तोगा सर्विस प्रियोड आपका हो जुगा है इसके लिए एलिजिबल है नेक्सट तरक ग्राडर ऑपेरेटर भी देखेए ग्राडर ऑपेरेटर भी एट क्लास है आपके पास बहुत होना एक तीन सल का एक्सप्रास चाहिए डिल ओप टर ऑपेरेटर का सिद क्लास और एक्षाल स्वागे टेनिंग आप एक्षाल होना है होते देन पेल ओड़र ऑपरेटर एड़ ऐस्वापरेटर और दो साल संशन गें सॉवेल का सर्विस परियेड भी मेट्रिक तो भी आप दल सकते हैं मिलिमम में ऊपका संब होगा MCL में और उसमें से एक साल का ट्रेनिंग आप लिये होंगे में अर्थ मुविंग मेशनेरी ऑपरेशन में इन सॉर्फेस माइनर ऑपरेटर मेट्रिक के साथ आपको वेलिट ट्रांस्पोर्ट होगा और दो साल एक्सप्रियेंस प्लस अपके पास एक यह का ट्रेनिंग ह के लिए चाहिए इट क्लास ड्राइबर एन उसके पास वेलिट से ट्रांस्पोर्ट होना है तो उसके लिए कर सकता है उसके साथ आप देखिए मज़दूर हो गया ओटो एलेक्ट्रिकल क्रिटेगरी टू और अपका एक्सकावेशन में और यह मज़दूर के लिए नौन आ काटेगरी टू है तो दो साल का सर्वीस कंपनी में और उसको कुछ लेटरेट होगा एजुकेटेट होगा उसका मैं कॉन्फेयर ऑपरेटर भी लेटरेट जानता होगा तीन साल का मिनिमम उसको एक्स्प्रियेंस चाहिए हेलफ और या ट्रेनिंग चाहिए तो उसको मस्ट एट क्लास स्टांडर्ड पर्मनेट एंप्लोई होना है उसको वहां का तो यह सब जनरली हेलफर के लिए चाहिए तो और भी कुछ देखिए जैसे टेकनिसियान टेंटाल यह सब पारमेडिकल स्टाप उसका भी निकला है यह भी आप जो है लिजिबल है तो इसको डाल सकता है इसको देख लेजिए एक बार क्या क्या है फारमसिस्ट यह सब है फिजियो थेरापी स्टाप नर्स जनरल यह सब है और क्वालिटी कॉंट्रल का भी निकला है जुनियर केमिस्ट आपको साइन्स में केमेस्ट्री में आप लोग राजवेट है और वहां पर काम कर रहा है स्कुरिटी का भी निकला है देखिये से क्या होगा स्टांडर्स सब्सक्राइब देटेल दिया गया है यहां पर आप देख सकते हैं इंपोड़न्ट क्या है इसका लास्ट्स वेड़ आपका सेक्शिन ऑगस्ट और यह महिना का जो अग्ला महिना है और जो यह यह एलिज़ जिस जो भी ऑथरिटी होगा कोमेंट से उससे एप्रूफ होगा लोग एलिजिबुल है जो भी केनिडेट सेलेक्शन होगा उसको पहले ट्रेनिंग प्रोबेस्टनल ग्रेट में रखा जाएगा डिपेंटिंग अपना जो केड़ेट होगा देन नोटिफिकेशन समिशन वेरि उसको टलने के बाद तो ओल एप्लिकेंट दखिए एलोंग इद दो समिट डॉकुमेंट मस्ट भी वेरिफाइब फ्रम दी सर्विस फाइल फ़र्म भी और यह सब वेरिफिकेशन के लिए यह आपको नहीं चाहिए और क्या है कि एप्लिकेशन कॉम्पिलिकेशन कॉम्पिल अब करना आपकी काम वहां का जो हेट क्वाटर होगा जो भी आपका ऑफिस होगा यह होगा वो लोक करेगा उनके लिए यह है कि वह भीजेगा अप लोगा एप्लिकेशन फॉर्म को और आमको क्या जानना है अभी देखिए सिलेक्शन और पोस्टिंग पोस्टिंग और क्र अब लिए जो भी वाले को वेरियस रिटेंटेस्ट हो सकता है इसके बारे में आपको रिटेंटेस्ट ट्रेट टेस्ट की स्टेट का जाएगा आपका मिनिमम् क्वालिफिकेशन मार्क होगा देखिए जहां पर चाहिए पूटी परसन जनरल के लिए मार्क लेना पड़ेग और थाटी परसन एस्ट के लिए चाहिए आपको मिनिमम् क्वालिफिक करने के लिए और आपके पास वेलिट शाटीफिकेट भी होना है जिसका वेलिट लाइसेंस या सेचिडरी जो भी साटीफिकेट है अपको वेलिट करना है अब को एडिशनल मार्क हो समय तो पहले तो को टेस्ट टेस्ट या स्किल टेस्ट जो भी होगा उसके साथ आपका जो एक महिना के अंदर आपको पोस्टिंग जो भी स्कोर होगा तो एक महिना के अंदर आपको जोइनिंग आजाएगा थाटी डिस्के अंदर तो यह आप देखाऊंगा आपको कि इसका फॉर्म कैसा है और आपको कैसे क्या करके एंट्री करना है ठीक है देखिए तो देखिए यह है जो आपका पेस्क्राइब फॉर्म एप्लिकेशन फॉर्म है कैसे आपको फिलब करना है यह फॉर्म यह पहले से बोल दे रहा हूं कि यह MCL employees के लिए है जो वहां पर औरेडी काम कर रहा है तो यहां पर दिखिए स्वियर लंबर वान में आपका दिया गया है पोस्ट कौन सा पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है और पोस्ट का नाम यहां पर लिखेंगे आपका नाम जो एंप्लोई है वो जो रिप्लाइ कर पापा नाम पर जो एंप्लोई होगा इसके पास वहां व्लीन परियोक धऄोरे में आप काम कर रहें इस में आपको डालना है देंational अब का दिखिए 9th नंबर क्या है 9th हम लोग का है designation और category डेटर अब जोइनिंग पोस्ट में पोस्ट में है अब मुबार नमबर लिखना है यहांप सा एक्जाम 10th यहां इन्टर करना है लिखिना है आपको पीस्क्रेप फॉर्म में देन अबके पास कुछ इस टेकटनीकल लाईसेंस है तो इसका डीटल यहां पर डालना है आपको यहां पर पर सकते हैं लिख़िए देकलेशन आपको इसको करना है यहां पर अपको सिगनेचर करना है रे लिखना है और ऐसके बात आपको यह जो भी है एरिया पका कि आप यह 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 जिद्वाद नहीं है जाके यह कुछ को जो भी आपका डॉकूमेंट है उसके साथ लगा वहाँ पर काम करेगा वह क्या करेगा उसको लेके आपका डॉक्सक करने नजो भी टेस्ट होना है टेस्ट होने के बाद आपको जो होगा होगा और तो यह आपको इनफोर्मेटीब लगा तो चैनल को ऐसे अप्डेशन के लिए अप्डेट के लिए जौब नोटिफिकेशन का अप्डेट और दुसरा कुछ बहुत सरा चीज़े चैनल में इसके लिए चैनल पर रही है और चैनल को जरू सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए थैंक्यू